हेलो दोस्तों, मैं आप सभी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल JHANSI STUDY में। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा आपको डेली एक current affair का वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है, जो कि आपके सभी एग्जामों के लिए, चाहे वो आपका NTPC हो, ग्रुप डी हो या फिर CIS हो, यूपी पुलिस, कोई भी आपका एग्जाम हो, एसआई का हो, ठीक है, इंडिया में जितने भी आपके एग्जाम हो रहे हैं सभी में आपकी current affair पूछी जाती है। ठीक है, तो सभी को देखते हुए आपके लिए एक डेली वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है, जो कि आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। ठीक वैसे ही आज देखिए, जैसा कि आप सभी को दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आज हम लोग खेल यानी स्पोर्ट्स की जो मोस्ट important question है उनका पार्ट टू यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और देखिए पार्ट टू में हम लोग क्या करेंगे, आगामी खेल यानी जितने भी खेल हैं वो कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे, उनका स्थल क्या है और जो हो चुके हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। दूसरी बात जो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट वाली बात है कि यहाँ पे हम लोग ट्रिक के साथ याद करने वाले हैं, ठीक है, जिससे कि आप भूलें ना और आप अगर एक दो से तीन बार ये वीडियो देखोगे आसानी से आपको गारंटी के साथ आपको सारे रट जाएंगे। ठीक है, और एग्ज़ाम में जाने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी जो क्वेश्चन है वो अच्छे से आपके सॉल्व हो सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। उससे पहले बताना चाहेंगे जो भी चैनल पर नया हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है वो मिलता रहे, क्योंकि हमारे द्वारा आपको ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड कराए जाते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट कर देते हैं आज का वीडियो। और दूसरी बात देखिए, कभी-कभी हम आ, सात से साढ़े सात जो आपकी current affair की क्लास होती है वो चलाते हैं, तो अगर आप उसमें एमसीक्यू यानी जो आपका टेस्ट होता है उसको देना चाहते हो तो सात से साढ़े सात आ सकते हो। ठीक है, और टाइम की प्रॉब्लम होती है तो आपको वीडियो ज़रूर प्रोवाइड करा दिया जाता है अगर हम लाइव नहीं आ पाते हैं तो। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट कर देते हैं आज का जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है उसको। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। देखिए <clears throat> इसमें लिखा हुआ है इकतीसवें ओलंपिक खेल 2016 में कहाँ आयोजित किए जाएंगे। ठीक है, तो इसको पहले तो आपको आंसर बताना है अपने आ, सोच के कि इसका आंसर क्या होगा। उसके बाद अगर हम आपको चेक करवाएं तो आप चेक करिएगा कि आपका सही निकला या नहीं निकला। चलिए, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या, बहुत बढ़िया भाई। देखिए जिसका आंसर ए ऑप्शन आ रहा है, है ना, ब्राज़ील, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, तो आपको ए याद रखना है, ब्राज़ील। ठीक है, चलिए तो देखिए इसकी एक ट्रिक है, आपको सिंपली ये याद करना है कि आपको देखना है तीन, ये थर्टी वन लिखा है ना, तो आपको ये सोचना है कि तीन नाम एक ही लाइन में होने चाहिए, तीन नाम एक ही लाइन में होने चाहिए, मतलब ये तीन है, ये तीन नाम हो गए और एक है तो एक ही लाइन में होने चाहिए। तो देखिए तीन नाम रियो डी जेनेरो है ना, तो सिर्फ और सिर्फ इसी ऑप्शन में आपके मिलेंगे ही, मतलब वहाँ भी आपको यही मिलेगा और बाकी छोटे-छोटे नाम लिखे होंगे आपको, तो आप उससे डायरेक्टली कोरिलेट कर सकते हो कि आपका आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है रियो डी जेनेरो ब्राज़ील। और देखिए जिसकी ट्रिक बन सकती है उसी की बना सकते हैं, ठीक है, बाकी आप लोग खुद समझदार हो। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन यानी ब्राज़ील। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं जल्दी से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया बत्तीस में, बत्तीस में ओलंपिक खेलों का जो आयोजन 2020 में, देखिए आपको पता है चार साल बाद खेलों का आयोजन किया जाता है। ठीक है, तो ये 2016 में हुए थे, तो ये कब होंगे, 2020 में होंगे। आयोजन कहाँ किए जाएंगे तो ये बताना है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बताएं जल्दी से, जल्दी से बताएं भाई। बिल्कुल सही बात है भाई, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, टोक्यो। ठीक है, टोक्यो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब इसको कैसे याद करेंगे तो आप समझो, इसमें ओलंपिक, पिक यानी पिकनिक, पिकनिक पे गए, ठीक है, और बत्ती, बत्ती से हम कोरिलेट करेंगे कि बत्ती चली गई, बत्ती मतलब लाइट। ठीक है, तो जो आ, पिकनिक पे गए थे हम लोग, तो वो क्या लग रहा, हम लोग क्या कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि उस लाइट वाले को ठोक दें। ठीक है, ठोक दें यानी टोक्यो, टोक, टोक दें यानी ये टोक दें, टोक दें या ठोक दें, बात एक ही है। तो आपको याद रखना है कि हम पिकनिक पे गए थे और बत्ती चली गई, तो क्या कर रहे थे, टोकने का मन कर रहा था। ठीक है, तो बत्तीस में जो ओलंपिक खेल है वो हम आसानी से याद कर सकते हैं, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए, और देखिए अगर आपको ट्रिक पसंद आ भी रही हो या नहीं भी आ रही हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप क्या है डायरेक्ट याद कर लें। और देखिए ये उनके लिए है जो थोड़ा मुश्किल होता है याद करने के लिए, ठीक है, तो वो ऑप्शन में लगा सकते हैं वहाँ पे जा कर के। ठीक है, चलिए तैंतीसवें की बात करते हैं। तो बात कर लेते हैं तैंतीसवें ओलंपिक, देखिए वो 2020 में हुए थे। ठीक है, तो ये चार साल बाद होंगे तो चौबीस में होंगे, ये तो आपका क्लियर है। लेकिन वो बत्तीस में थे, ये तैंतीस में है, तो इनका आयोजन कहाँ किया जाएगा ये बताना है। तो बताएं जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसका जो आंसर है वो आपका ए हो जाएगा। ठीक है, तो ए हो जाएगा, तो कैसे याद करेंगे, देखिए याद कैसे करेंगे वो बता दें। तो वही है भाई, बत्तीस में ओलंपिक यानी बत्तीस चली गई थी, पिकनिक पे गए थे, तो जब तैंतीसवें में यानी चार साल बाद, मतलब हाँ तैंतीसवें में आए हम लोग, तो क्या कह रहे हैं, अब तो फंस ही गए भाई, फ्रांस यानी फंस, अब तो फंस ही गए, तो अब क्या करना पड़ेगा, रहना ही पड़ेगा, बत्ती चली गई तो क्या होगा, है ना।
तो बत्तीस से जब तैंतीस में आए तो वो कब होंगे, 2024 में होंगे, क्योंकि चार साल बाद होते हैं, ठीक है। लेकिन बत्तीस में लाइट चली गई थी तो हम तैंतीस में क्या कहेंगे भाई, फंस गए, फंस गए यानी फ्रांस, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ट्रिक पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और जो भी चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक 2018 में कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो पाँच का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, दक्षिण कोरिया, ठीक है। तो याद कैसे करोगे? तो देखिए ये थोड़ा आ, वैसा क्वेश्चन नहीं लग रहा, सोचने की बात, ट्रिक क्या है वो हम बताते हैं। ये वैसा क्वेश्चन नहीं लग रहा 2018 यार ये तो निकल गई है ना, आ, क्या बोलते हैं आपका पास्ट की बात हो रही है ना। तो क्या कहेंगे यार ये 18 थी वो पता नहीं चली, क्षण भर की थी और निकल गई है ना। तो क्षण यानी क्षण किस में आ रहा है आपका, दक्षिण, दक्षिण कोरिया, ठीक है। तो 2018 थी वो क्षण भर की थी, निकल गई थी, पता ही नहीं चला है ना, 2019 आ गई। तो इसलिए हम याद कर सकते हैं कि आपका ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, दक्षिण कोरिया। कौन सा, तेईसवां, जो 2018 में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं जल्दी से। पूछा गया है यहाँ पे चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक 2022 में कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो देखिए ये चौबीस में है और 2022 में आयोजित किए जाएंगे, क्योंकि वो आपके 2018 में हुए थे, है ना। तो वही वाली कहानी चल रही। तो अब बात कर लेते हैं चौबीस, चौबीस, चौबीस से चौबे याद कर लो भाई, चौबे, चौबे एक व्यक्ति का नाम है। तो उन्होंने क्या कहा कि हम पिकनिक मनाने जाएंगे शीतकालीन में 2022 में, लेकिन वो क्या है भाई, बिजी हैं। क्या है, बिजी हैं। उन्होंने सोचा था हम 2022 में जाएंगे शीतकालीन में पिकनिक मनाने, लेकिन वो क्या है, बिजी हैं, तो इसलिए वो नहीं जा पाए, इसलिए डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और फिर उन्होंने सोचा कि हम अगले वाले में जाएंगे, तो अगले वाले की देखिए ट्रिक क्या होने की, इसका आपका वो क्या है, चौबे जी बिजी होने की वजह से फिर नहीं जा पा रहे इस बार 2022 में, ठीक है। तो अब नेक्स्ट की बात कर लेते हैं जो कि आपका आ, ये है 2026 वाला, क्योंकि चार साल बाद होता है, बाईस में हुआ था, अब छब्बीस में होगा, लेकिन कहाँ पे होगा ये बताना है। तो देखिए उस बार तो बिजी थे चौबे जी, और इस बार क्या है, वो किसी काम में फंसे हुए हैं, है ना, फंसे हुए हैं। तो फंसे से हमने अभी पहले बताया था, फंसे से क्या हो जाएगा आपका, फ्रांस, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा यानी जो आपका छब्बीसवां है, जब चौबे जी बाईस में नहीं गए जा पाए तो उन्होंने सोचा अगली बार जाएंगे, तो जब छब्बीसवां आया 2026 में आए तो वो क्या है, किसी काम में फंसे हुए हैं तो इसलिए नहीं जा पाए, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। यानी फंसे से मतलब फ्रांस, ठीक है ना, तो पेरिस फ्रांस इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए जितनी हमसे हो सकता है उतनी ट्रिक बना रहे हैं, ठीक है। चलिए, और बताना है कमेंट करके ट्रिक कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे पूछा गया इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 2018 में कहाँ किया जाएगा? तो अच्छा क्वेश्चन है, बताएं जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा इसका। देखिए इसकी एक सिंपल ट्रिक है, इक्कीस, इक्कीस को आप आ, एक कर दीजिए, एक और रा, राष्ट्रमंडल है, राष्ट्र हटा के मंडल है ना, मंडल को मेडल कर दीजिए। एक मेडल लेने की सबकी आस होती है भैया, होती कि नहीं होती? सोचते कि हम एक मेडल तो लें, तो क्या होती आस। तो देखिए आस किस में आ रहा, आस किस में आ रहा आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो Australia is the correct answer हो जाएगा इसका, ठीक है। तो आपको याद रखना है कैसे, हम फिर से बता देते हैं, एक, और फिर देखिए फटाफट हम रिवीजन करा देंगे तो आपको याद हो जाएगा सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो एक आपका क्या हो जाएगा, हाँ एक और मंडल, मंडल से मेडल की क्या होती है, आस होती है, इसलिए ऑस्ट्रेलिया आपका सही आंसर हो जाएगा। फटाफट हम रिवीजन करा देंगे जल्दी से, तो आपको सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे फटाफट, ठीक है। चलिए आठवें की बात कर लेते हैं, बाईसवां राष्ट्रमंडल, देखिए वो इक्कीसवां था और ये बाईसवां है। तो अब देखिए आ, इसका आंसर क्या हो जाएगा बताएं जल्दी से। तो इसका बर्गम, बर्गम <clears throat> इंग्लैंड याद रखना है आपको, ठीक है, बर्किंगम। तो इसका डी ऑप्शन हो जाएगा, इसकी कोई ट्रिक नहीं है भाई, तो आपको इसको ऐसे याद करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अठारहवें एशियाई खेलों का आयोजन 2018 में कहाँ किया गया? तो इसका आंसर बताना है, जल्दी से बताएं। देखिए इसकी ट्रिक है, जब लड़के 18 के हो जाते हैं तो वो क्या करते हैं, एस करते हैं, एस फॉर एशिया, ठीक है। चलिए एस करने लगे, लेकिन करते कहाँ हैं भाई, इंडिया ही में करते हैं। इंडिया मतलब इंडोनेशिया, इंडिया किस में आ रहा है, इंडोनेशिया, है ना। ये मत सोच लेना कि इंडिया ऑप्शन में मिल जाए तो वही लगा दो, नहीं भाई, इंडोनेशिया, शिया ये मतलब एस करते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। 18 के जब लड़के हो जाते हैं तो एस कहाँ करते हैं, इंडिया में करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पूछा गया है उन्नीसवां एशियाई खेलों का आयोजन 2022 में कहाँ किया जाएगा? ठीक है, तो ये उन्नीसवां एशियाई खेल है। तो देखिए इसकी ट्रिक क्या है, जब 18 में लड़कों ने एस किया तो क्या किया, इंडिया में एस किया, ठीक है, इंडिया में एस किया। जब 19 में एस करना आ, करते रहे, दो हज़ार अठारह से किया था, बाईस तक आ गया, यानी चार साल हो गए। तो चार साल में क्या होगा, उनको उन्हें शुगर की बीमारी हो गई। भाई शुगर की बीमारी, शुगर मतलब चीन, चीनी मतलब चीनी होती है ना, तो चीनी मतलब चीन, तो ये चीन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अठारह में आपका क्या हुआ था, ऐस किया था, दारू वारू पी, खूब घुमा फिरा है ना, तो क्या हुआ चार साल बाद यानी 2022 में वो क्या हुआ, शुगर की बीमारी हो गई, यानी सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए अब पूछा गया है आपका इक्कीस, जो इक्कीस, इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, किया जाएगा? तो ये सबको पता है, सिंपली रूस में किया जाएगा। ठीक है, तो ये इसकी कोई ट्रिक बताने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है महिला फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन 2019 में कहाँ किया जाएगा? तो देखिए यहाँ पे महिला फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन है तो कहाँ किया जाएगा आपका, इसका भी आपको आंसर पता होगा, फ्रांस। पुरुष का आपका रूस में किया गया था और इसका फ्रांस में किया गया था, तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो ये, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईसवें फीफा वर्ल्ड कप है ना, बाईसवें फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन 2022 में कहाँ किया जाएगा? तो ये अच्छा क्वेश्चन है, आप बता सकते हो कहाँ किया जाएगा भाई। देखिए ये पुरुष फीफा वर्ल्ड कप का है तो रूस के बाद आपका कतर में होगा। ठीक है, कतर यानी दोहा। तो इसकी ट्रिक है कि भाई दो दो पंक्तियाँ हो जाएं तो क्या बन जाएगा हमारा, दोहा बन जाएगा। सीधी सी बात था, सीधी सी बात है भाई, दो दो यानी बाईसवां जो फीफा है, फीफा देखिए इसमें भी आपका एफ दो दो बार आ रहा, ठीक है, फीफा लिखते हो ना तो एफ I F I लिखते हो, एफ I F A, तो डबल एफ आता है और दो दो ये आ रहा है, तो दो दो पंक्तियाँ अगर हो जाएं तो हमारी क्या बन जाएगी, दोहा बन जाएगी, यानी डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो इससे याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है चौदह चौदह पुरुष विश्व कप हॉकी 2018 में आयोजन किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा ये बताना है आपको, तो बताएं जल्दी से।
तो कहाँ किया जाएगा भाई? बिल्कुल सही है भाई, भारत इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए इसकी ट्रिक ये है कि जब भारत में चौदह साल के लड़के हो जाते हैं तो वो क्या करने लगते हैं, एक एक बॉल ले लेते हैं, एक डंडा ले लेते हैं और खेलने लगते हैं। तो वो क्या बन जाती है आपकी हॉकी बन जाती है, मतलब हॉकी टाइप का गेम हो जाता है। तो आप याद कर सकते हो कि चौदह साल से ही बच्चे क्या है हॉकी की प्रैक्टिस करने लगते हैं, कहाँ, भारत में, ठीक है, इसलिए आंसर हो जाएगा ये। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अब महिला की बात आ गई भाई। महिला की कैसे करोगे? तो देखिए आपको पता है जो गर्ल्स होती हैं वो चौदह साल में अगर बॉल और डंडा ले लें तो वो क्या कहेंगे, ये हाँ गाँव के लोग क्या कहेंगे या शहर के लोग क्या कहेंगे, ये लड़की तो इंग्लैंड से आई हुई लग रही है, है ना, इंग्लैंड से आई हुई लग रही है जो इतनी जल्दी मतलब आ, खेलने के लिए उतावली सी हो रही है, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, इंग्लैंड से। कौन सी, चौदह साल की जो गर्ल्स होती हैं खेलने के लिए उतावली होती हैं, वो लेकर अगर जाती हैं तो क्या कहते हैं, ये इंग्लैंड से आई हुई लड़की लग रही है, इसलिए सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन अठारह में कहाँ किया जाएगा? अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट बताएँ। हाँ तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा, वेस्ट इंडीज, ठीक है, क्या हाँ वेस्ट इंडीज। आप कैसे याद करेंगे वो समझ लीजिए। अरे भैया किसी ने कहा कि लड़कियों का जो महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा, तो दो लोग थे, एक ये एक ये, तो इसने कहा महिलाओं का वर्ल्ड कप आ रहा है भाई, तो ये बोला अरे आने दो, क्या हो रहा, हम तो पुरुष का देखते हैं, है ना। तो ये बंदा बोला नहीं भाई बेस्ट खेलती हैं ये लड़कियां, क्या करती हैं, बेस्ट खेलती हैं, ठीक है। तो बेस्ट से आपका वेस्ट इंडीज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस तरीके से याद रखना है कि ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, महिला महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 2021 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये बताना है आपको। तो क्या आंसर हो जाएगा? बहुत बढ़िया भाई, जिसका आंसर सी आ रहा है न्यूजीलैंड, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इसको आप याद कर लीजिएगा, न्यूजीलैंड, ठीक है। महिलाओं का क्रिकेट क्या है, न्यू है, मतलब न्यू स्टार्ट हुआ है। तो जो वर्ल्ड कप है आपको पता है, ठीक है, वो मतलब अच्छे स्तर का माना जाता है, तो वो क्या है, न्यू स्टार्ट हुआ है, इसलिए न्यूजीलैंड हो जाएगा 2021 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है पुरुष, पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो आपको पता है 2020 में, है ना। अच्छा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पूछा है, है ना। चलिए, तो कहाँ किया जाएगा? इसका ऑप्शन नंबर ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। देखिए हमें वर्ल्ड कप कब, आ, इसमें आप ऐसे याद कर सकते हो कि जो पुरुष की, देखिए आपको पता है 2018 में मैच हुआ था, है ना। अभी जो वर्ल्ड कप हुआ था वो हुआ था आपका इंग्लैंड में, और इंग्लैंड जीत के ले गई, सब पता है, वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, ठीक है। आप देखिए, आप दो हज़ार जो बीस में होने वाले हैं पुरुष के वर्ल्ड कप, ठीक है, तो उसमें हम क्या लगा सकते हैं भाई? आस लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं? आस, कि 18 में नहीं जीती तो हो सकता है बाई बीस में जीत जाए, तो इसलिए कहाँ होंगे आपके? ऑस्ट्रेलिया। तो Australia is the correct answer. तो आपका नंबर, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये आपको पता ही है, 19 में हो चुके हैं, किया जाएगा नहीं, किए गए थे, तो आपको बता चुके हैं इंग्लैंड और वेल्स, ठीक है। और यही जीती है इंग्लैंड और आपकी न्यूजीलैंड हारी हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मुक्केबाजी चैंपियन 2021 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए इसका आंसर। बताएं क्या हो जाएगा भाई? तो क्या आंसर हो जाएगा? बिल्कुल सही है, भारत हो जाएगा। कैसे हो जाएगा भाई? अरे भैया मुक्केबाजी सबसे ज़्यादा कौन करता है? भारत के लोग ज़्यादा करते हैं मुक्केबाजी। हम तुम्हें एक मुक्का दे देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, है ना। ये सब कौन करता है हरकत है? इंडिया वाले ज़्यादा करते हैं। तो इस तरीके से याद कर सकते हो, ठीक है, भारत में होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2017 में कहाँ आयोजित किए जाएंगे, किए गए हैं, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा गोवा। गोवा याद रखना है आपको, B option is the correct answer, ठीक है। इसकी कोई ट्रिक नहीं है, राष्ट्रीय खेल, ठीक है, हम्म, तो इसको आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये भी आपको याद रखना है, छत्तीस में <clears throat> गोवा में और सैंतीस में आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो ये थे आपके important question जो आपको विथ ट्रिक बताए हैं। तो आपको बताना है वीडियो कैसी लगी और सब कमेंट करके बताना। देखिए आपके सपोर्ट से ही क्या है, आ, ये इतने सारे वीडियो हम बना पा रहे हैं। तो वीडियो को दबाकर आप लोग शेयर किया करिएगा, ठीक है, सभी दोस्तों के साथ, सभी ग्रुप के साथ, क्योंकि आप ही देखिए सपोर्ट कर सकते हो थोड़ा सा।
और हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप इतना तो कर ही सकते हो ना। चलिए तो एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं और गारंटी के साथ कह रहे हैं आपको कम से कम सत्तर परसेंट क्वेश्चन याद यहीं हो गए होंगे और आपके रिवीजन के बाद आपका नाइन्टी परसेंट याद हो जाएंगे। ठीक है, तो जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं फटाफट एक बार जल्दी से। चलिए पहला क्वेश्चन है, फटाफट करेंगे। इकतीस में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? तो देखिए हमने बताया था, तो आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, जिसका आंसर ए है बिल्कुल सही है। बताया था तीन नाम एक ही लाइन में हो, तो तीन नाम किस में है? इसमें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताएं जल्दी से। बत्तीसवें ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए जाएंगे? फटाफट बताएं। तो देखिए जिसका आंसर टोक्यो आ रहा है, है ना, डी ऑप्शन जिसका आ रहा है बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने बताया था पिकनिक मनाने गए थे, बत्ती चली गई तो हमने मन कैसा कर रहा था, टोकने का यानी ठोकने का मन हो रहा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे यार आंसर दिख जाता है ना चाहते हुए भी, चलिए कोई बात नहीं। आ, बात कर लेते हैं तैंतीस में। तैंतीस में कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो बताना है आपको, जल्दी से बताएं। तो भाई आप क्या कहेंगे, बत्ती चली गई तो अब क्या करेंगे, फंसी गए, यही कहेंगे हम फंसी गए, अब क्या कर सकते हैं, है ना। आए थे पिकनिक मनाने, बत्ती चली गई तो फंस गए भाई। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया तेईस में शीतकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किए गए थे? तो बताएं जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। सभी को पता है भाई, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, बिल्कुल सही है, जिसका ए आंसर आ रहा है बिल्कुल सही है। बताया था 2018, और ये शीतकालीन यानी 2018 की जो गर्मी है, सॉरी शीत यानी सर्दी है, वो आपकी क्षण भर के लिए है और निकल जाती है, पता ही नहीं चलता है ना, पता ही नहीं चला कब निकल गई। तो क्षण यानी दक्षिण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीसवां शीतकालीन, तो चौबीस आपको कुछ याद आ रहा होगा, चौबे है ना, चौबे, तो वो क्या कर रहे थे बताएं जल्दी से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, बिजी थे चौबे जी। आ, सोचा था हम शीतकालीन जो ठंडियों में है वो आ, पिकनिक मनाने जाएंगे, लेकिन वो क्या थे, बिजी थे, यानी डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर उन्होंने अगली बार सोचा कि हम चार साल बाद जाएंगे, तो फिर क्या हो गए थे वो चौबे जी, शीतकालीन वही तो है ना, चार साल बाद, तो वो क्या हो गए थे, किसी काम में फंस गए थे। ठीक है, फंस यानी फ्रांस, तो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बिल्कुल सही है भाई, बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत सही कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्कीसवां राष्ट्रमंडल, कुछ याद आया? इक्कीस से एक, मंडल से मेडल, ठीक है, तो एक मेडल की क्या होती है भाई, आस होती है, होती ना, तो आस यानी Australia is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, बहुत बढ़िया। देखिए आपको सबको बताना है कि आपको याद हुए कि नहीं हुए। चलिए बाईसवां मंडल जो है वो क्या हो जाएगा बताएं जल्दी से।
इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? तो बताया था इसका बर्मिंघम, बर्मिंघम आपको याद रखना, इंग्लैंड, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारहवें एशियाई खेल, तो इसकी ट्रिक बताई थी, फटाफट आंसर बताएं क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही है, इंडोनेशिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बताया था अठारह साल के जो बच्चे होते हैं वो कहाँ ऐस करते हैं, एस फॉर एशिया, इंडिया में करते हैं, ठीक है। तो ये 2018 का हो गया। चलिए 2022 में कहाँ हो जाए हो जाएगा, उन्नीसवां, तो ये बताना है आपको। तो देखिए जब चार साल ऐस करेंगे तो उन्हें क्या हो जाएगा, दारू वारू पियेंगे और आपकी जो आ, मीठा वीठा खाएंगे तो क्या हो जाएगी, शुगर की बीमारी यानी चीनी, चीन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो ये आपको पता है रूस में हुआ, ठीक है। तो इसकी कोई ट्रिक नहीं बनाई थी, तो जिसका रूस आंसर है बिल्कुल सही आंसर है। चलिए महिला का भी बताया था फ्रांस में होगा, बताया था, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपका बाईसवें फीफा वर्ल्ड कप है ना का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो बताएं जल्दी से। तो बताया था दो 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 अगर पंक्तियाँ कहीं जाएं तो वो क्या बन जाती हैं, दोहा बन जाती हैं, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं, चौदह पुरुष यानी चौदहवें पुरुष विश्व हॉकी कप है ना कि आयोजन कब किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा, तो बताया था जो चौदह साल के पुरुष होते हैं यानी मेल होते हैं यानी लड़के होते हैं वो कहाँ भारत में खेलना स्टार्ट कर देते हैं, तो भारत इस, इसका सही आंसर हो जाएगा। और देखिए जब लड़कियाँ खेलती हैं वही गेम, तो आपको बताया था, तो वो क्या कहते हैं गांव के लोग, लगता है ये इंग्लैंड से आई हुई है, है ना, तो इंग्लैंड बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया भाई, सभी लोग बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी तरह की वीडियो पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको सारी वीडियो मिलती रहे। डेली आपको एक वीडियो मिलेगी क्योंकि आपके एग्जाम आने वाले हैं सभी, ठीक है। चलिए इसका आंसर बताएं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो देखिए जिसका आंसर ए आ रहा है वेस्ट इंडीज, ठीक है, क्योंकि महिलाएं क्या करती हैं, बेस्ट खेलती हैं, बताया था, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताएं जल्दी से, महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 2021 में कहाँ आयोजित किया जाएगा?
तो बताया था भाई कहाँ किया जाएगा आपका, बिल्कुल सही है भाई, न्यूजीलैंड में, ठीक है, यानी सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बताया था जो महिलाओं क्रिकेट का जो वर्ल्ड कप है वो क्या है, न्यू गेम है, तो अच्छा है, बेस्ट है, तो आप यहाँ से कोरिलेट कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, तो इसमें हम लोगों ने क्या लगाई थी, आस लगाई थी, क्योंकि अठारह में हार गए थे, तो ऑसफर, आस फॉर क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में कहाँ हुआ था, पता है इंग्लैंड में हुआ था, और दो हज़ार जो तेईस में होगा, क्योंकि चार साल बाद होते हैं आपके, वो आपके इंडिया में होगा, ठीक है। तो ये सब बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया विश्व मुक्केबाजी, और बताया था मुक्केबाजी कौन सबसे ज़्यादा करता है भाई, भारतीय लोग ज़्यादा करते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ये थी आपकी आगामी खेलों से रिलेटेड इम्पोर्टेंट वीडियो, ठीक है। तो ये आपको बताना है कि आज की वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके बताना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आप लोग देखिए हमें अपने जो JHANSI STUDY है इसको सपोर्ट करने के लिए चैनल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करते जाएं, ठीक है। और ट्रिक कैसी लगी ये भी बताना है आप सभी को कमेंट करके। देखिए आप लोग कमेंट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, हमें अच्छा लगेगा, ठीक है। तो चलिए thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे, ठीक है। और पढ़ते रहिए, मस्त रहिए बिंदास तरीके से, ताकि आपका जो एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई हो सके। चलिए thank you for watching this video, thank you.